Oh. Hold on, hold on, hold on. Phil Heath might be watching. Make sure you see that? See that? I mean, wow. I don't know. Big Ron, what'd you say, Big Ramy? Oh, okay.
Hello guys, मैं आपके लिए Bodybuilding World से news और updates लेकर आया हूँ। तो सबसे पहले बात करेंगे kai greene के बारे में। तो हमारे एक सब्सक्राइबर्स ने हमारे Instagram चैनल पर हमें ये वीडियो भेजा था। तो इस वीडियो में kai greene Phil हीथ और बिग Ramy को पोक कर रहे हैं, मतलब एक तरह से चिढ़ा रहे हैं। इस वीडियो में बिग Ramy और फिल हीथ का नाम लेकर उन्हें वो चुनौती दे रहे हैं कंपटीशन के लिए। तो बहुत सारे लोगों को ये लग रहा था कि kai greene कमबैक अनाउंसमेंट कर रहे हैं। kai greene को चर्चा में रहना बहुत ज़्यादा पसंद है, तो वो हर साल अपने अराउंड हाइप क्रिएट करते हैं। वो हमेशा एक हिंट देते हैं कि वो इस बार कमबैक करेंगे, इस बार कमबैक करेंगे, पर हर साल वो सभी फैंस को निराश कर देते हैं। मुझे इस साल भी यही लगता है, वो इस साल भी कमबैक नहीं करने वाले हैं। अगर मेरी माने तो kai greene ऐसी फनी चीज़ें करते रहते हैं, उन्हें सीरियसली लेने की जरूरत ही नहीं है। तो सेकेंड news है bhuwan chauhan के बारे में। तो bhuwan chauhan ने अपने Instagram पर अपना एक physique update डाला है। तो bhuwan chauhan अभी गेनिंग फेज पर है, फिर भी, फिर भी उन्होंने अपनी बॉडी फैट परसेंटेज 8% से नीचे रखा है। तो मुझे कैसे पता? तो मैंने उनकी एक वीडियो देखी थी, recent video full day of eating. उसमें उन्होंने बताया कि उनका बॉडी फैट परसेंटेज 8% है और उन्होंने ये भी बताया कि इस गेनिंग फेज के दौरान उनका गोल है उनके वीक बॉडी पार्ट्स को ग्रो करना। उनके वीक बॉडी पार्ट्स है चेस्ट और आर्म्स, तो उस वीक बॉडी पार्ट्स को वो ग्रो करना चाहते हैं, उनमें साइज ऐड करना चाहते हैं। और इस physique update में देख सकता हूँ कि उन्होंने साइज गेन किया है, पर अपनी वेस्ट को टाइट ही रखा है, अपनी वेस्ट को बढ़ने नहीं दिया है। तो हम उनसे यही उम्मीद करते हैं कि वो पिछले साल की तरह ही इस बार भी मिस्टर ओलंपिया के लिए क्वालिफाई हो जाए। तो थर्ड news है roman reigns की तरफ से। तो ये news bodybuilding fans और WWE फैंस के लिए बहुत अच्छी है। तो roman reigns ने पिछले कुछ दिनों में Neil hill को एज अ कोच हायर किया है। Neil hill जो कि Flex Lewis, John Del Rosa, Rafael Brandao, इन सारे बड़े बॉडी बिल्डर्स के कोच रहे हैं। तो roman reigns ने भी Neil hill को अपना कोच चुना है। तो बहुत सारे लोगों को ये लग रहा होगा कि roman reigns bodybuilding में कम्पीट करने वाले हैं, उन्होंने WWE से bodybuilding में स्विच करा है, पर ऐसा नहीं है। वो अपनी बॉडी को ग्रो करना चाहते हैं। मैंने उनके बारे में कुछ बातें सुनी थी कि उनका कुछ हेल्थ इश्यू चल रहा है, उन्होंने हेल्थ प्रॉब्लम की वजह से WWE से थोड़ा सा ब्रेक लिया है। तो मुझे लगता है कि इस ब्रेक के दौरान वो अपनी बॉडी को और ज़्यादा ग्रो करना चाहते हैं, बॉडी को और ज़्यादा पुश करना चाहते हैं। तो यही उनके पास टाइम है, वो अपने बॉडी पर काम कर सकते हैं। तो news ये थी कि वो अपने कोच Neil hill के साथ लाइव आने वाले हैं। तो लाइव का टाइमिंग है चार पी एम। चार पी एम ये यूएस का टाइम है, मतलब हमारे इंडिया का टाइम है डेढ़ ए एम, सुबह के डेढ़, मतलब ये जब मैं वीडियो अपलोड करूंगा तब तक ये लाइव खत्म हो चुका होगा, पर फिर भी आप दोनों के Instagram पर जाकर इस लाइव को देख सकते हैं। तो नेक्स्ट news है William bonac की तरफ से। तो William bonac ने अपने Instagram पर अपना एक ट्रेनिंग वीडियो अपलोड करा था। तो William bonac ने अपना ओलंपिया का प्रेप शुरू कर दिया है। अब William bonac अपनी गेनिंग फेज पर है। आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि उन्होंने थोड़ा सा फैट गेन किया है, वो अब लीन नहीं रहे हैं। William bonac कंपटीशन के दौरान हमेशा लीन रहते हैं, पर अब उन्होंने अपना प्रेप शुरू कर दिया है, तो अब थोड़ा सा वो फैट गेन कर सकते हैं, वो थोड़ा सा मसल मास गेन कर सकते हैं। तो William bonac पहले से मिस्टर ओलंपिया 2020 के लिए क्वालिफाई थे, पर फिर भी उन्होंने अर्नोल्ड क्लासिक खेला। अब इस कोरोना वायरस की वजह से सारे शो पोस्टपोन हो चुके हैं, तो अब किसी भी शो में कम्पीट करने का कोई भी मतलब नहीं है। वो पहले से ही मिस्टर ओलंपिया के लिए क्वालिफाई है, अब वो डायरेक्टली मिस्टर ओलंपिया का प्रेप कर सकते हैं। तो नेक्स्ट अपडेट है sergi constance की तरफ से। तो sergi constance ने अपने Instagram पर अपना एक physique update डाला है। उस physique update में वो बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं। उन्होंने अपनी वेस्ट को टाइट ही रखा है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि उनका वी टेपर बहुत बढ़िया आ रहा है। उनके शोल्डर्स में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स हैं, शोल्डर्स राउंड राउंड लग रहे हैं, आर्म्स में भी उन्होंने साइज गेन किया है। ओवरऑल उनकी बॉडी बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव लग रही है। तो हमें देखना होगा कि वो किस शो में कम्पीट करते हैं, क्या वो शो में कम्पीट करेंगे, क्या वो मिस्टर ओलंपिया में खेलेंगे, तो हमें देखना होगा। तो लास्ट news है keon pearson की तरफ से। तो keon pearson ने पिछले साल क्लासिक physique डिवीजन से 212 डिवीजन में स्विच करा था। तो मुझे ये लगा था कि इस वेट तक पहुंचने के लिए keon pearson को बहुत ज़्यादा दिक्कत आने वाली है, पर मैं गलत था। keon pearson ने एक साल के अंदर अंदर ही इस वेट तक पहुंच कर दिखाया है। उन्होंने अपने Instagram पेज पर उनकी वेट की स्टोरी डाली, उसमें दिख रहा है कि अभी वो 212 से बहुत ज़्यादा नज़दीक है, पर ये प्योर मसल मास नहीं है, उसमें वाटर वेट भी है, उसमें फैट भी है, पर पर ओलंपिया होने में अभी बहुत टाइम है। उस वक्त तक वो अभी भी अपना मसल मास बढ़ा सकते हैं। पर उन्होंने ये कहा है कि वो इस साल कम्पीट नहीं करने वाले हैं, वो अगले साल कम्पीट करने वाले हैं। तो उनके पास अभी भी बहुत ज़्यादा टाइम है। तो हमें देखना होगा कि keon pearson की 212 डिवीजन की जर्नी कैसी रहती है। तो लास्ट ऑनरेबल मेंशन है rubal dhankad। तो rubal dhankad ने कंप्लीट कर चुके हैं 1 मिलियन फॉलोअर्स ऑन टिकटॉक। तो हार्टली कॉन्ग्रेचुलेशन। तो यही था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करो, और ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो के लिए सब्सक्राइब भी जरूर करो। और हाँ, अगर आपके पास bodybuilding फील्ड से रिलेटेड कोई news है तो हमें Instagram पर ज़रूर शेयर कीजिए। हमारे Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.